वेलकम दोस्तों, हमारा चैनल AaoSikheKuch में आपका स्वागत है। Dosto aaj की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आप अपने PAN card में mobile number और अपना email id किस तरह से रजिस्टर कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के क्रोम या अपने सिस्टम के क्रोम पे आ जाइएगा। उसके बाद यहाँ पे टीन एन एस डी एल लिख के आप सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद देखिए दोस्तों, इस तरह से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको जो फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा टीन एन एस डी एल का, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा जिसे आप यहाँ पे कंटिन्यू कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर देता हूँ। यह ऑप्शन आपको थ्री बार मिलेगा, आप तीनों बार यहाँ पे कंटिन्यू में क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे साइड में आपको यहाँ पे चले आना है। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको क्विक लिंक्स का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल रहा है, तो इसी के बगल में आपको थ्री लाइन आपको दिख रहा होगा, तो इस लाइन को आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आपको मिलेगा पेन न्यू फैसिलिटी का, तो इसे आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से एक आपको एक पेज ओपन होगा जिसमें आपको यहाँ पे paperless Aadhaar update in PAN का ऑप्शन आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे जो पेपरलेस का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा और Aadhaar update in PAN card, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपसे पूछेगा कि आपका पेन नंबर क्या है, तो आप अपना पेन नंबर जो होगा वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद आधार नंबर आप डाल दीजिएगा। उसके बाद email id यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद नीचे साइड में आपको mobile number यहाँ पे डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे चेक मार्किंग में आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो कैप्चा कोड आपको दिख रहा होगा, खूब वो आप कैप्चा कोड डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट में क्लिक कर दीजिएगा। इस तरह का एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका वन टाइम पास पासवर्ड आपके email id में आपको यहाँ पे भेज दिया है और आपका जो आधार कार्ड में mobile number रजिस्टर है उसमें एक ओटीपी भेज दिया है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू विथ ई के वाई सी में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ टाइम लग सकता है। उसके बाद यहाँ पे जो आपके mobile number पे आपका ओटीपी भेजा गया है वो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। मतलब देखिए दोस्तों, आपका जो यू आई डी मतलब आपके आधार कार्ड में जो mobile number रजिस्टर है उसमें एक ओटीपी भेजा है, उसको यहाँ पे डालने के बाद यहाँ पे सबमिट में क्लिक कीजिएगा। उसके बाद इस तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपका एड्रेस डालने का ऑप्शन आपको मिल रहा है, आपका हाउस नंबर, आपका लोकेशन, लैंडमार्क, आपका village, sub division, district, state, pin code, post office डालने का ऑप्शन मिल रहा है। तो आप यहाँ पे आप अपना मोबाइल एड्रेस सुधारना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद नहीं तो आप वेरीफ-, वेरीफाई में आप क्लिक कर दीजिएगा। ओके, वेरीफाई में क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपके mobile number यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद आपका जो email id है वो भी यहाँ पे आपका शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको very verify and get OTP का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा।
क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ यहाँ ओके करने का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो ओके कर दीजिएगा। उसके बाद 10 मिनट के अंदर आपके mobile number में आपका एक ओटीपी आएगा जो आप अभी दिए हैं। उसके बाद आपका email id में भी एक ओटीपी आएगा जो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद वैलिड डाटा का ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो इसे आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। डालने के बाद इस तरह का एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका नीचे साइड में जनरेट एंड सेव प्रिंट का ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो इसे आप क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे लोडिंग कुछ टाइम होगा। उसके बाद देखिए दोस्तों आपका सारा डाटा यहाँ पे आपका लोडिंग हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों आपका यहाँ पे सारा आपको नीचे साइड में आपका सारा डाटा यहाँ पे आपका लोडिंग हो चुका है, जिसे आप यहाँ पे पीडीएफ फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए दोस्तों इसे इस पेज को यहाँ पे जूम करके। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे इस तरह से आप अपने PAN card में mobile number और email id आप रजिस्टर कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। हमारा जानकारी आपको अच्छा लगे दोस्तों तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।